हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 31 अक्टूबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड न्यूज़ होगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट पेज पे केवल एक ही न्यूज़ इंपॉर्टेंट है और जो एग्जाम से डायरेक्ट रिलेट करेगी। सबसे पहले यहाँ पर मेंशन किया गया है आ, कि डीएनए टेस्ट की जो डिमांड है वो लगातार ग्रो कर रही है, लेकिन अभी भी ये ग्रे एरिया के अंदर आती है। ग्रे एरिया क्या है इसके बारे में बात करेंगे, और डीएनए टेस्ट की डिमांड क्यों बढ़ रही है और डीएनए टेस्ट का बेसिकली पर्पज़ क्या होता है, ये अपने आप में इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर इसी को लेकर बेसिकली एक जानकारी दी गई है या स्टडी की एक तरीके से करेक्ट करी गई है, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस कितनी UPSC में उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बताया गया कि डीएनए टेस्ट जो है ग्रे एरिया के अंदर जो है, खासकर अगर आप देखेंगे जस्टिस के लिए या फिर अगर हम बात करते हैं कि कभी-कभी जस्टिस के लिए इंडिकेशन किया जाता है कि हमें डीएनए टेस्ट की रिक्वायरमेंट है, लेकिन इसको लेकर दिक्कत कहाँ पर आती है? दिक्कत ये आती है क्या ये सेल्फ इंक्रिमिनेशन को इंक्रीज करता है और क्या ये इंडिविजुअल प्राइवेसी, मेनली क्या किसी व्यक्ति की निजता का ये हनन करता है या एक तरीके से फंडामेंटल राइट ऑफ प्राइवेसी का वॉयलेशन करता है, ये एक बड़ा सवाल है। और जिस तरीके से आज के टाइम पे क्रिमिनल केसेस के अंदर, मैरिटल इनफिडिलिटी के अंदर या पैटर्निटी के अंदर जो क्लेम होते हैं उसको क्लियर एविडेंस की तरह या डीएनए टेस्ट की रिक्वायरमेंट होती है कि डीएनए टेस्ट करवा लीजिए ताकि क्रिमिनल लॉज या पैटर्निटी या बहुत सारे इश्यूज़ को सॉर्ट आउट किया जा सके। इसके अलावा यहाँ पर ये लैब्स के कुछ डेटा बताया गया कि हर साल जो डीएनए टेस्ट की रिक्वायरमेंट है यह लगातार इंक्रीज हो रही, लगभग 20% से ज़्यादा इंक्रीज हुई है। जैसे DNA forensic laboratory private limited की तरफ से एक डेटा दिया गया और national accreditation board for testing and calibration laboratories के थ्रू, थ्रू भी डेटा दिया गया कि भाई अब ये जो डिमांड है हर मंथ 300 से 400 सैंपल आते हैं डीएनए टेस्टिंग को लेकर, प्राइवेट रिक्वेस्ट पर या फिर कोर्ट के ऑर्डर पर, दो ही तरीके से हो सकते हैं, या तो कोर्ट डायरेक्शन दे या फिर प्राइवेट एक तरीके से रिक्वेस्ट होती है। इसके अलावा 5 साल पहले तक ये केवल 30 से 40 तक होती थी। अब इसी सिनेरियो में सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि आप एक तरीके से मान लेते हैं कोई इस तरह के डीएनए टेस्टिंग करते हैं तो डीएनए टेस्टिंग जो है किसी भी व्यक्ति की violation of personal liberty and right to privacy, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल तो कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना गलत नहीं है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल में किसी व्यक्ति की प्राइवेसी का एक आप वॉयलेशन भी कर रहे हैं। राइट टू प्राइवेसी इन दिनों बहुत इंपॉर्टेंट है। फंडामेंटल राइट के रूप में जो है आपने देखा होगा बी एन श्रीकृष्णा कमेटी, उसके बाद जस्टिस पुट्टास्वामी जजमेंट के बाद एक फंडामेंटल राइट की तरह डिफाइन किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा। लेकिन ये जो डीएनए, एक तरीके डीएनए को लेकर जो डिबेट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भारत सरकार के द्वारा एक बिल भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, डीएनए टेक्नोलॉजी रेगुलेशन बिल। हालांकि मुझे अभी श्योर नहीं कि ये बिल पास हो चुका नहीं, यूज एंड एप्लीकेशन बिल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको लेकर क्वेश्चन मेंस के अंदर डायरेक्ट पूछा जा सकता है। इसके अलावा data privacy sorry data protection bill जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो आने वाले टाइम में मे बी ये जो अ, अभी एक तरीके से विंटर सेशन होगा पार्लियामेंट का या फिर अगला जो बजट सेशन होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। कुछ इंपॉर्टेंट बिल पार्लियामेंट के अंदर रखे जा सकते हैं और अगर बिल पास होते हैं तो वो आप देखेंगे कि एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन या पार्लियामेंट्री प्रोसीजर जिसमें लोकसभा, राज्यसभा और उसके बाद प्रेसिडेंट साहब अगर साइन कर देते हैं तो वो एक्ट के अंदर भी चेंज हो सकते हैं। तो इसी को लेकर ये मेनली डिस्कस किया गया है और क्योंकि ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। और अभी एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ में आता है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड को परमिशन या एक रिकमेंडेशन करी गई है, तो जीन टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से भी इस तरह की चीज़ें काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा इस पेज पे एग्ज़ाम रिलेटेड कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है। एक यहाँ पर एक ब्रीफ में आपको देखने को मिलेगा कि ब्राज़ील के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं और वहाँ पर दो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी है, बोल्सोनारो और लूला। इनके बीच में बेसिकली मेन इलेक्शन है और लेट्स सी कि इसका रिजल्ट क्या होता है। और ब्राज़ील अपने आप में विशेष है क्योंकि ब्राज़ील जो है एक तो ब्रिक्स का पार्ट है, इंडिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशन में है। इसके अलावा यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट जी ट्वेंटी का सेशन भी होने वाला है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आने वाले टाइम में। तो ये यहाँ पर ब्राज़ील के बारे में डिस्कस किया गया। अब हम सीधा जाएंगे डायरेक्टली पेज नंबर ट्वेल्व पर, जो टेक्स्ट का एक पेज दिया गया है, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का जो पेज आता है, इसके अंदर मेनली एक ही टॉपिक है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वो है एंटी सुपरस्टिशियस लॉ क्या इंडिया के अंदर है या भारत के अंदर क्या अंधविश्वास विरोधी कोई कानून है देश के अंदर, इसको लेकर डिस्कस किया जा रहा है। ये क्यों इतना ज़्यादा न्यूज़ में है और इसकी इम्पोर्टेंस कितनी ज़्यादा है उसके बारे में बात किया गया। सबसे पहले बताया गया कि भारत में बड़ी संख्या में इस तरह की हत्या होती है, किसके नाम पर, कि अंधविश्वास के नाम पर, ब्लैक मैजिक के नाम पर इस तरह की हत्या होती है। और ये एक तरीके से अगर हम बात करते हैं कि क्या देश के अंदर कोई पैन इंडिया पर एक कानून है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा कोई लॉ बनाया गया इसको लेकर, ये अपने आप में सवाल है। लेकिन ये स्टोरी क्या है बेसिकली इसके बारे में पढ़ेंगे। रिसेंट में केरला में रिचुअलिस्टिक ह्यूमन सेक्रीफाइस की न्यूज़ आई, बड़ी बहुत ही मतलब डिस्टर्बिंग न्यूज़ थी ये कि एक व्यक्ति ने सजेशन दिया एक कपल को, जो खुद ही आई थिंक डॉक्टर है, आई एम नॉट श्योर, वो डॉक्टर है, और उनको सजेशन दिया कि आप ह्यूमन सेक्रीफाइस करिए और उसके बाद एक तरीके से दो महिलाओं की आई थिंक हत्या कर दी गई और बहुत बुरे तरीके से उनकी बॉडी के पार्ट को कट किया गया। इवन बहुत ख़राब न्यूज़ आती कि जो ह्यूमन बॉडी का फ्लैश है उसको भी खाने की कोशिश करेगी। इस तरह की न्यूज़ थी। ये डिस्टर्बिंग दो पर्सपेक्टिव में है। पहली बात तो ये न्यूज़ अपने आप में डिस्टर्बिंग है और शॉकिंग भी है, और सेकंड केरला जिसमें देश में सबसे ज़्यादा एजुकेशनल सिस्टम है या जिसके अंदर एजुकेशन अच्छी खासी है और जिनके द्वारा ये किया गया वो खुद एजुकेटेड है, खुद एक अच्छी कंडीशन के अंदर है, उनके द्वारा ये एक्टिविटी करना ये और ज़्यादा डिस्टर्बिंग और मेरे लिए बहुत ही सैड न्यूज़ आती है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि देश के अंदर सुपरस्टिशियस या अंधविश्वास रिलेटेड जो बिलीफ है, ब्लैक मैजिक है, ये अपने आप में बड़ी एक तरीके से प्रॉब्लम है। और इस प्रॉब्लम के बाद हम देखते हैं बड़ी संख्या में लोगों की डेथ्स भी हुई है। केवल केरला की बात नहीं है, ये डेटा यहाँ पर एक इंडिकेशन किया गया। 2021 की एक रिपोर्ट है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की। ये रिपोर्ट ऑथेंटिक रिपोर्ट है और आप इसको मेंस के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया कि ह्यूमन सेक्रीफाइस से छः डेथ लिंक करेगी और 68 किलिंग जो है वो विच क्राफ्ट के थ्रू। विच क्राफ्ट का मतलब क्या है, किसी व्यक्ति को आप डायन या इस तरह के वर्ड यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली वो सिक्सटी एट अड़सठ महिलाओं के आसपास इसमें डेथ हुई है। ये बहुत बड़ा नंबर है। इनके अलावा आ, सबसे बड़ा नंबर आता छत्तीसगढ़, फिर मध्य प्रदेश, तेलंगाना और केरला के अंदर 2020 में भी इस तरह की घटनाएं हुई है जहां पर ह्यूमन सेक्रीफाइस हुआ था। एक दो व्यक्तियों की एक तरीके से ह्यूमन सेक्रीफाइस के नाम पर हत्या कर दी गई। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि उस टाइम पे 88 डेथ हुई थी विचक्राफ्ट के नाम पर और 11 डेथ हुई थी ह्यूमन सेक्रीफाइस के नाम पर as as per national crime record bureau के डेटा, राइट। अब बात करते हैं कि क्या देश के अंदर ऐसा कोई कानून है जो इस तरह की चीज़ों को रोक पाए। इसको लेकर यहाँ पर बताया गया। पहली बात तो ये है कि कोई सेंट्रल लॉ नहीं है जो पर्टिकुलर इसी चीज़ को डील करे, विचक्राफ्ट, सुपरस्टिशियस या कोई इस तरह की जादू टोना जैसी एक्टिविटी को। लेकिन यहाँ पर यह बताया गया कि अलग अलग स्टेट के कुछ कानून हैं। जैसे सबसे पहले बिहार गवर्नमेंट ने किया गया था, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट आपको ईस्टर्न स्टेट में, आप ईस्टर्न इंडिया के जो स्टेट है छत्तीसगढ़, बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इस तरह की न्यूज़ देखने को मिलती है जो कि बहुत डिस्टर्बिंग होती है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में बिहार गवर्नमेंट के द्वारा डिसीजन लिया गया था कि हम सबसे पहले कानून बनाएंगे जो बेसिकली विच हंटिंग या कोई भी व्यक्ति किसी वुमेन के साथ कोई ये बोलता है कि भाई वो एक तरीके से डायन है, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, वुमेन के राइट को, वुमेन की लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए कानून बनाया गया था बिहार में। और इसके अंदर ये बताया गया था कि अगर कोई व्यक्ति उसको आइडेंटिफिकेशन करता है और इसके अलावा टॉर्चर, ह्यूमिलेशन और किलिंग ऑफ वुमेन को एलिमिनेशन करने के लिए, एलिमिनेट करने को, एलिमिनेट करना इन सब चीज़ों को, तो उसके लिए यहाँ पर कानून बनाया था प्रिवेंशन ऑफ विच या डायन प्रैक्टिस एक्ट, और 1999 अक्टूबर के अंदर ये लागू हुआ था। लेकिन ये जब लागू हुआ तो मेरे लिए सरप्राइजिंग ये थी कि इसके अंदर जो सज़ा थी वो क्या थी, तीन महीने सज़ा थी और एक हज़ार रुपये फ़ाइन था, जो बड़ा ईजिली आई थिंक पे कर सकते हैं। तो कानून बनाया बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसमें सज़ा का जो प्रोविज़न है या जो फ़ाइन है उसको भी इंक्रीज़ किया जाना चाहिए था। इसके बाद 2001 में झारखंड सरकार ने ये पास किया और हालांकि जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव स्टेट है छत्तीसगढ़, वहाँ पर काफ़ी डिले किया गया इसको लेकर और फाइनली 2005 में इन्होंने पास किया। और 2005 में जब इन्होंने पास किया तो यहाँ पर थोड़ा सा रिजिरियस इम्प्रिजनमेंट आपको देखने को मिले, तीन साल की सज़ा है, फ़ाइन भी है। बाद में उड़ीसा सरकार ने उड़ीसा हाई कोर्ट की डायरेक्शन पर 2013 में कानून पास किया, है ना। इसके अलावा फिर महाराष्ट्र में Maharashtra prevention and eradication of human sacrifice and other inhuman evil और Aghori practice and black magic 2013 ये पास किया गया। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करते हैं जो एक्टिविस्ट है नरेंद्र दाभोलकर, इनकी हत्या के बाद ये कानून बेसिकली पास किया गया था। राजस्थान सरकार ने 2015 में पास किया कि इफ़ेक्टिव मेजर लेंगे इस तरह की विच हंटिंग या विच क्राफ्ट जैसी प्रैक्टिसेस को प्रिवेंट करने के लिए। अगेन कोई व्यक्ति, कोई समाज, कोई सोसाइटी किसी महिला को डायन और इस तरह की वर्ड अगर यूज़ करता है तो डेफिनेटली ये न केवल एक सोसाइटी के लिए ख़राब है, एक वुमेन की डिग्निटी और डिग्निफाइड लाइफ के लिए भी कहीं ना कहीं चैलेंज है। तो उसको प्रोटेक्शन करने के लिए वेरियस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये कुछ कानून पास करे गए हैं। इनके अलावा इसमें टारगेट रखा गया कोई भी व्यक्ति, कोई भी पर्सन किसी भी महिला को डिफेम नहीं करे, डिफेम नहीं कर सकता, और चाहे वर्ड से या कुछ उनके एक्शंस के थ्रू। इसके अलावा जो लेटेस्ट कानून पास किया गया था वो था कर्नाटका सरकार के द्वारा Karnataka prevention addiction of inhuman evil practice and black magic 2017 2020 में लागू कर दिया गया। और इसके बाद ब्लैक मैजिक और सुपरस्टिशियस जैसी जो चीज़ें हैं उसको लेकर यह बताया गया कि इवन थोड़ा सा टफ बनाया गया कर्नाटका में कि अगर कोई व्यक्ति रिलीजियस फेस्टिवल में किसी को आप फोर्स करते हैं, देखो रिलीजियस प्रैक्टिस में अपनी मर्जी से अगर आप करते हैं वो एक अलग चीज़ है, अगर आप किसी को फोर्स करते हैं कि भाई आपको जलती हुई आग से गुजरना है, है ना, यहाँ पर इसके अलावा एक वर्ड यूज़ किया गया कि अपने जबड़े से कोई चीज़ बाहर निकालनी है दोनों तरफ, तो इस तरह की चीज़ों को ये इनह्यूमन एक तरीके से एक्टिविटी में काउंट किया जाएगा। और कोई व्यक्ति फोर्स करता है तब भी ये कर्नाटका का कानून जो है, कर्नाटका स्टेट की जो एंटायर टेरिटरी है वहाँ पर ये लागू होगा। तो ये थोड़ा कानून मुझे एडवांस सा लगा। हालांकि इंटरेस्टिंग चीज़ ये होती है कि जब सरकार में होते हैं तो अलग सिनेरियो होता है और जब सरकार में नहीं होते तो थोड़ा डिफरेंट सिनेरियो आपको देखने को मिलेगा। खैर आगे बढ़ते हैं।
और उसके बाद पेज प्रवेश करते हैं पेज नंबर 14 पर। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में जो चीज़ डिस्कस करी गई है वो है सी ए ए को लेकर, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर। और यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर भारत की होम मिनिस्ट्री ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर कहा कि आ, ये एक बिनाइन पीस ऑफ लेजिस्लेशन है। बिनाइन का मतलब है थोड़ा सॉफ्ट, थोड़ा सौम्य। और इसका क्या बेसिकली मतलब है, इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे क्योंकि इम्पोर्टेंट है। देखो, ये जो पूरी चीज़ें आप पढ़ने से पहले दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें पता होना चाहिए। आपको कई सारे वर्ड्स देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल सेंसस है, जनगणना है, जिसमें आपकी बेसिक डिटेल पूछी जाती है, नाम, फैमिली मेम्बर कितने हैं, ये सारी चीज़ें, या एजुकेशनल चीज़ें पूछी जा सकती है। इसके बाद एक वर्ड आता है एन पी आर, एक तरीके से नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन। इसमें क्या होता है कि भाई अगर कोई व्यक्ति, चाहे आप फॉरनर ही क्यों ना हो, छः महीने से ज़्यादा एक पर्टिकुलर एरिया में स्टे करता है तो उसके बारे में डिटेल पूछी जाती है, राइट। सेंसस और एन पी आर में और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो एक वर्ड यूज़ होता है एन आर सी, इनमें डिफरेंस क्या है? सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट तो हो गया कि भाई आ, आप सिटीजनशिप कानून जो है उन्नीस सौ पचपन वाला उसके अंदर बदलाव कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। सेंसस में आपकी डिटेल पूछी गई, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रार में आपकी एक तरीके से आपसे डिटेल पूछी गई, अगर आप पर्टिकुलर एरिया में छः महीने से ज़्यादा रह रहे हैं तो वो एक तरीके से अपडेशन की जाती है। लेकिन एनआरसी थोड़ा सा अलग है। एनआरसी अलग क्यों है कि सेंसस और एनपीआर में आपसे कोई डॉक्यूमेंट नहीं लेंगे वेरिफिकेशन करने को लेकर, लेकिन जहां तक जब बात आएगी नेशनल रजिस्ट्रार ऑफ सिटीजन, तब आपसे डॉक्यूमेंट लेना एक तरीके से लिया जाएगा, प्रूव करना पड़ेगा कि आप इसी कंट्री के सिटीजन हैं, राइट। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का के बारे में क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डिबेट भी हुए, काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुए, इसको लेकर काफ़ी विरोध हुआ कि ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है एक तरीके से रिलीजन बेस्ड बना है, लेकिन इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं कि क्या एक्चुअल में ऐसा है। तो पहली बात तो ये है, ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है ये इंडिया के किसी सिटीजन पर अप्लाई ही नहीं होता है। इसके बाद यहाँ पर ये बताया गया कि ये जो कानून है ये basically fast track citizenship provide करता है नेचुरलाइजेशन के बेसिस पर। भारत में सिटीजनशिप जो है वो पांच तरीके से प्राप्त की जा सकती है। वो पांच तरीके कौन-कौन से वो आप नीचे कमेंट करेंगे। एक उसमें से नेचुरलाइजेशन हो गया। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि आ, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से जो नॉन मुस्लिम कम्युनिटी के या वहाँ पर जो माइनॉरिटी स्टेटस के आ, लोग हैं जो छः रिलीजन के हैं, वो उनके सिटीजनशिप के प्रोसेस को फास्ट ट्रैक करना है। इसी चीज़ को लेकर विरोध था कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट कानून बनाया आपने, इसमें मुस्लिम्स को क्यों इंक्लूड नहीं किया गया, इसको लेकर काफ़ी प्रोटेस्ट हुआ। हालांकि भारत सरकार का ये मानना है कि ये जो तीनों कंट्री है, फॉर एग्जांपल बांग्लादेश या इस आ, पाकिस्तान या अफ़गानिस्तान, ये मुस्लिम कंट्री है और वो अपने आगे लिखती भी है, है ना, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इस तरह के वर्ड आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, इसको लेकर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर बहुत सारी पिटीशन जो है चैलेंज करी गई है और बहुत सारे ग्राउंड पर अलग अलग चीज़ों को लेकर डिस्कस किए गए, क्योंकि इसको लेकर अभी रूल फ्रेम नहीं किए गए। जब रूल फ्रेम ही नहीं करेंगे तो ये इम्प्लीमेंटेशन भी नहीं होता। फिलहाल ये इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, आने वाले टाइम में इसके क्या इम्पैक्ट पड़ते हैं वो अलग इशू है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर। इसके अलावा N P R, N R C, census, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। इसके ठीक राइट हैंड साइड में भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने जम्मू एंड कश्मीर के यूथ से एक इंटरेक्शन किया। बेसिकली गवर्नमेंट की जो अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस किया गया, किस तरीके से जम्मू एंड कश्मीर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो थोड़ा देखेंगे कि क्या उसमें एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से कुछ आउटपुट निकल कर आता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये मेंशन किया गया कि जम्मू एंड कश्मीर जो है इस देश के लिए प्राइड है और डेफिनेटली उस भारत के यूथ जो है जो नई पॉसिबिलिटी क्रिएट हुई उससे एडवांटेज जो है वो ले सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने कहा कि भाई जम्मू एंड कश्मीर जो है एक ऐसे समय को पीछे छोड़ता हुआ आगे न्यू पॉसिबिलिटी के साथ आगे बढ़ रहा है और इसमें बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर रोज़गार मेला था जहां पर अप्रोक्सीमेटली तीन हज़ार युवाओं को जो है वो अपॉइंटमेंट लेटर दिए गए थे। लेकिन यहाँ पर मेन डिस्कस किया गया कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत सरकार ने एक ड्रीम रखा है या इंडिया ने एक ड्रीम रखा है कि हम डेवलप्ड कंट्री बनेंगे, और अगर डेवलप्ड कंट्री बनना तो इसके लिए क्या होगा, हमें अपने नेशन बिल्डिंग को एक स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन के साथ आगे बढ़ाना पड़ेगा। और इनके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने मेंशन किया कि भाई इंटरनेशनल फ़्लाइट जो है श्रीनगर से शारजा ये ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। और इसके बाद यहाँ पर फार्मर्स हो, यूथ हो, एक तरीके से उन सबको बेनिफिट होगा इस कनेक्टिविटी का। और आने वाले टाइम में भी हम देखेंगे कि जम्मू एंड कश्मीर कैसे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का एक तरीका यहाँ पर डेवलप कर रहा है, कैसे ऑफ़र क्रिएट किए जा रहे हैं, चाहे वो यूथ के लिए हो, फार्मर्स के लिए, वुमेंस के लिए हो, और अलग-अलग एरिया के अंदर एंटरप्रेन्योर जो है वो ट्रेनिंग एक तरीके से एक्सेस कर रहे हैं, क्रेडिट या मार्केट एक्सेस हो, TECHNICAL इनपुट्स हो, उनके थ्रू बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो है जनरेट हो रही है। हमने क्या किया यहाँ पर, इन्होंने मेंशन किया कि दो एम्स बनाए गए, medical college, cancer institution, nursing college, बहुत सारे मेडिकल इंस्टीट्यूशन के बारे में भी डिस्कस किया गया। तो ओवरऑल ये जो अचीवमेंट टाइप में होता है कि आपने बेसिकली क्या किया अभी तक जम्मू एंड कश्मीर में, उसको लेकर। इसके अलावा इसके ठीक राइट हैंड साइड में इलेक्शन कमीशन ने एक तरीके से जानकारी दी कि दो दिन की इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होने वाली है और ये स्टार्ट होगी आज, है ना। और इसके अंदर क्या डिस्कस किया जाएगा, role, framework and capacity of election management bodies. और इसके अंदर यहाँ पर एक तरीके से इनवाइट किया गया ग्रीस को भी कि वो कोलैबोरेटिव अप्रोच के थ्रू ग्रीस को, मॉरिशस को और international foundation for electoral system को, इनके अलावा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम को, इसके अलावा international institution for democracy and electoral assistant को, ठीक है। अब आप लोगों के लिए सेकंड क्वेश्चन है, वो थोड़ा मैप बेस्ड क्वेश्चन है और सेकंड क्वेश्चन के तीन पार्ट है, तीनों ही मैप बेस्ड क्वेश्चन है। आने वाले टाइम में कंट्री हम पढ़ेंगे सूडान, तो ये सूडान पहला आपके लिए होगा कि सूडान के बारे में आ, सूडान के साथ कौन किन किन कंट्री की बाउंड्री लगती, कुछ आपको विजिबल होगी। और इसके अलावा यहाँ पर आप ये प्लेस देख रहे हैं, ये कौन सा इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल प्लेस आपको नज़र आ रहा है इसके बारे में। इसके अलावा सेकंड जो होगा वो भी ज्योग्राफिकल है, वो है ग्रीस के बारे में। ग्रीस के बारे में आप आइडेंटिफाई करिए कि ग्रीस की बाउंड्री जो है किन किन कंट्री से लगती है, कैपिटल क्या है और इसके आसपास क्या ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंट प्लेस है उसके बारे में। और लास्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, वो है लेबनान। लेबनान किन दो कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करता है और इसके वेस्टर्न साइड में बहुत इंपॉर्टेंट एक ज्योग्राफिकल प्लेस है, वो कौन कौन सा। तो तीन क्वेश्चन होंगे सेकंड क्वेश्चन के पार्ट में और तीनों ही ज्योग्राफिकल क्वेश्चन आपके लिए हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते पेज नंबर 14 के बाद अगर हम पेज नंबर 15 पर जाते हैं तो पेज नंबर 15 पर अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग कमेंट कर रही, that is not important for examination perspective. इसके बाद पेज नंबर 16 पे जाएंगे। पेज नंबर 16 पे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर बड़ा इंटरेस्टिंग सा है और गंगन डॉल्फिन के बारे में डिस्कस किया गया कि डॉल्फिन जो है गंगा के अंदर वो वापस आ रही है। और 2009 में आई थिंक, मैं श्योर नहीं हूँ, 2009 में गंगा को नेशनल एक्वेटिक एनिमल डिक्लेयर किया गया था भारत में। और उसी के बारे में बताया गया कि जब, जब से 2014 के अंदर हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था नमामि गंगा प्रोग्राम, जिसकी वजह से वाटर क्वालिटी जो है वो इम्प्रूवमेंट हुई है रिवर की, और उसकी वजह से आ, कहीं ना कहीं डॉल्फिन वापस से गंगा के अंदर रिटर्न कर रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गंगन डॉल्फिन, और इसको लेकर UPSC ने भी दो तीन बार सवाल पूछे हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट जो है यूपी की उसके अंदर काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुए हैं, या फिर एक तरीके से आ, बड़ी संख्या में जो आ, वेस्ट, इंडस्ट्रियल वेस्ट हो या जो पोल्यूट करता था वो डाला जाता था इसके अंदर रिवर के अंदर, वो कहीं ना कहीं रिड्यूस हुआ है। और ओवरऑल अब चाहे ब्रिज घाट हो, नरोरा, कानपुर, मिर्ज़ापुर, वाराणसी, इन सब में जो डॉल्फिन के ब्रीडिंग सेंटर है बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर डॉल्फिन की जो पॉपुलेशन है वह एस्टिमेट करी गई है 600 के आसपास, है ना। आ, आपके लिए थर्ड क्वेश्चन है, जब मैं 600 के आसपास बात कर रहा हूँ तो अगर आप देखेंगे International Union for Conservation of Nature अगर आप देखेंगे आईयूसीएन के बारे में, तो IUCN red data book publish करती है। उसमें स्पीशीज़ को एक तरीके से डिफाइन किया जाता है कि ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड है, वल्नरेबल है, लीस्ट कंसर्न, इस तरीके से आई थिंक नो कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया जाता है। तो अगर आप 600 की पॉपुलेशन देखेंगे तो ये जो गंगन डॉल्फिन है इसको आप किस कैटेगरी के अंदर रखना चाहेंगे, ये आपके लिए थर्ड क्वेश्चन है। अब कुछ इंपॉर्टेंट दो और चीज़ें जिसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले बताया गया आ, एक DEFENCE प्रोग्राम के बारे में, ये एक तरीके से जॉइंट वेंचर को लेकर कि इंडिया आज के टाइम पे लो कॉस्ट प्रोडक्शन पर काफ़ी फोकस कर रहा है, DEFENCE प्रोडक्शन को लेकर यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है और लो कॉस्ट प्रोडक्शन होगा और हाई आउटपुट होने की पॉसिबिलिटी है। बेसिकली भारत में स्पेन के साथ एक एग्रीमेंट है और भारत में टाटा कंपनी उसको लेकर जॉइंट वेंचर के अंदर किसमें सी टू नाइन फाइव के अंदर, यहाँ पर आप देखेंगे ये टाटा इस पर लिखा होगा और ये C two nine five basically Spain के साथ हमारा एग्रीमेंट है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है वो वडोदरा गुजरात के अंदर सेटअप करी गई है। DEFENCE एंड एरोस्पेस सेक्टर के अंदर दो बहुत इंपॉर्टेंट पिलर इंडिया के सेल्फ रिलायंट के मामले में उसको लेकर डिस्कस किया गया। Basically C two nine five transport aircraft manufacturing facility जो है ये सेट करी गई है वडोदरा के अंदर। एयरबेस DEFENCE और टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के साथ इनका एग्रीमेंट है। ये अगर हम बात करते हैं इंडिया की DEFENCE पॉलिसी के बारे में, इंडिया की DEFENCE पॉलिसी बहुत ही क्लियर है कि हमें आत्मनिर्भर या सेल्फ रिलायंट इंडिया पर फोकस करना है। एम है कि 2025 तक 25 बिलियन डॉलर की DEFENCE मैन्युफैक्चरिंग करनी है। इसके अलावा 5 बिलियन डॉलर की हमें एक्सपोर्ट को भी इंश्योर करना है, राइट। ये जो एग्रीमेंट है 2021 में हुआ था, कितने करोड़ का हुआ था that is not important, Spain के साथ हुआ था। और ये ऐसा पहला एग्रीमेंट आप कह सकते हैं जिसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की जाएगी। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का मतलब क्या है कि एक होता है कि आपने हेलीकॉप्टर्स बनाया या DEFENCE को इक्विपमेंट बनाया, आपको ट्रांसफ़र कर दिया। एक आपके साथ ही मिलकर कोई चीज़ें बना रहा है, आपको टेक्नोलॉजी भी सप्लाई कर रहा है। जनरली ऐसा कोई करता नहीं है, तो वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि हम लोग न केवल मेक इन इंडिया पर बल्कि मेक फॉर द ग्लोब इसको लेकर भी काफ़ी फोकस कर रहे हैं। और आ, आज के टाइम पे अगर हमारी पॉलिसीज़ को देखें तो काफ़ी स्टेबल है, प्रिडिक्टेबल और फ्यूचरिस्टिक सी नज़र आती है। इसके अलावा बताया गया कि 2031 तक लगभग इस तरह के जो अगर हम बात करते हैं तो एयरक्राफ्ट लगभग तैयार हो जाएंगे और 56 एयरक्राफ्ट आपको देखने को मिलेंगे अलग अलग फेजेस के अंदर। अप्रोक्सीमेटली 2031 तक ये कंप्लीट हो जाएंगे। और इसके अलावा यहाँ पर कुछ ट्रांसपोर्टेशन के बारे में बताया गया कि कितनी फ़्लाइट कवर करी गई है। ये पैसेंजर और पैराट्रूपर्स के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि 71 पैसेंजर कैरी कर सकता है, 50 पैराट्रूपर्स को कैरी कर सकता है, लॉजिस्टिक ऑपरेशन में यूज़ किया जा सकता है और हैवियर एयरक्राफ्ट के कैटेगरी में इसको आप रख सकते हैं, ठीक है। इसके ठीक राइट हैंड साइड में आपको रिसेंटली पता होगा कि भारत की जो स्पेस एजेंसी है इसरो, इसने इम्पोर्टेंट लॉन्च किया था एक 36 वन वेब सैटेलाइट को। और ये बेसिकली इन स्पेस एजेंसी का एक कमर्शियल सैटेलाइट लॉन्च भी था। इसी चीज़ को लेकर बताया गया, भारत के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इस प्रोजेक्ट के थ्रू देश के अंदर जो कनेक्टिविटी खासकर रूरल इंडिया के अंदर वो इंक्रीज होगी, डिजिटल कनेक्टिविटी बढ़ेगी, रूरल इंडिया के अंदर कनेक्टिविटी बढ़ेगी और इसके थ्रू जो देश का रिमोटेस्ट एरिया यानी एक ऐसा एरिया जहाँ पर अभी कोई एक्सेस नहीं है, आ, कई एरिया ऐसे भी जहाँ पर फाइव जी टेक्नोलॉजी छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए टू जी, थ्री जी और फोर जी को लेकर भी काफ़ी स्ट्रगल है। तो इन स्पेस का ये एक अपना कमर्शियल सैटेलाइट था। और इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि फोर्टीन अक्टूबर के आसपास जो है twenty three Indian Institute of Technology ने एक शोकेस प्रेजेंट किया जिसमें सेवेंटी फाइव बेस्ट प्रोजेक्ट को, जिसकी थीम थी हेल्थ केयर, एग्रीकल्चर, रोबोटिक्स और सेमीकंडक्टर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है टू फाइव जी कम्युनिकेशन, इन सब को लेकर उनके इनोवेशन और प्रोजेक्ट क्या है उनको डिस्प्ले किया गया था। ये जो टॉपिक है हेल्थ केयर की अगर हम बात करते हैं, एग्रीकल्चर की बात करते हैं, रोबोटिक टेक्नोलॉजी को लेकर UPSC सवाल पूछ चुकी है, सेमीकंडक्टर और फाइव जी टेक्नोलॉजी ये दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फाइव जी टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन तो बहुत सारे फील्ड में हो सकते हैं क्योंकि इंडिया लॉन्च कर रही है और जब इंडिया में लॉन्च हो रहा है तो डेफिनेट सी बात है इसको लेकर सवाल भी होंगे। इसके बाद यहाँ पर एक फार्मर के साथ उन्होंने डिस्कस किया आ, मन की बात प्रोग्राम में और एक स्कीम के बारे में डिस्कस किया गया, प्रधानमंत्री कुसुम योजना। ये स्कीम बहुत पहले आई थी, आई थिंक दो हज़ार चौदह पंद्रह के आसपास। और इस स्कीम के अंदर क्या था कि जो किसान होते हैं जो डीजल पंप का इस्तेमाल करते हैं अपने खेतों में पानी लगाने के लिए, उसको रिप्लेस किया जाता है सोलर पंप्स के थ्रू और उसमें एक सब्सिडी प्रोवाइड की जाती थी, प्रधानमंत्री कुसुम योजना। बेसिकली जो डीजल इंजन है उसको रिप्लेस करना था सोलर इक्विपमेंट के थ्रू। और इसमें एक कंसेप्ट भी आया था क्या, नेट मीटरिंग को लेकर। ये सवाल आई थिंक 2015-16 के प्री में पूछा गया था कि नेट मीटरिंग का मतलब क्या है ना। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल था और दुर्भाग्यपूर्ण वो सवाल मेरा गलत हो गया था। नेट मीटरिंग क्या है कि मान लेते हैं कि आ, इस प्रोजेक्ट के थ्रू एक फार्मर जो है वो सोलर पावर जो जनरेट करता है, सोलर एनर्जी को जनरेट करता है और वहाँ पर लगता है कि भाई हमने जो जो हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी के स्टोरेज है वो ज़रूरत से ज़्यादा तो वो सप्लाई कर देता था। तो उसमें दो ऑप्शन होते थे, या तो उसको बाद में यूज़ कर सकता था या फिर उसका मॉनेटरी बेनिफिट भी लिया लिया जा सकता था। इसके अलावा यहाँ पर एक ट्राइबल वुमेन के बारे में डिस्कस किया गया कि भाई दस हज़ार eco friendly terracotta tea cup उन्होंने बनाए जो कि सप्लाई की इधर एक्सपोर्ट की गई। और त्रिपुरा के कुछ गांव के बारे में डिस्कस किया गया जहां पर बायो विलेज के बारे में डिस्कस किया गया। बायो विलेज का मतलब है कि हम लोग कैसे नेचुरल डिज़ास्टर के केस को या कोज को मिनिमाइज़ कर सकते हैं, डैमेज को कम से कम कर सकते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। तो डेफिनेटली यहाँ पर अलग-अलग एरिया के अंदर डिस्कस किया गया क्या उनकी प्रेजेंस है, किस तरीके से ये हेल्प करता है उसके बारे में। इसके बाद पेज नंबर 17 बेसिकली मंडे को इकोनॉमी का सेक्शन नहीं आता, मनी वाइज एक रिव्यू आता है कहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करिए, तो बहुत ज़्यादा पैसा तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, या आप अगर इंटरेस्टेड है फाइनेंशियल चीज़ों में तो आप पढ़िए। इसके बाद बात करते हैं पेज नंबर 18 पे कि वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है। तो दुनिया में कोई स्पेसिफिक नहीं चल रहा है, लेकिन एक कंट्री कंटिन्यू न्यूज़ में वो लेबनान। लेबनान के प्रेसिडेंट जो है उन्होंने आ, कोई रिप्लेसमेंट नहीं किया, लेकिन वो एक तरीके से क्राइसिस के अंदर रिज़ाइन दे दिया। बेसिकली लेबनान वो कंट्री है जहाँ पर इकोनॉमिक क्राइसिस तो है ही और पॉलिटिकल क्राइसिस भी है, बड़ा इंटरलिंक होता है। इकोनॉमिक क्राइसिस होता है तो पॉलिटिकल क्राइसिस भी होता है, और पॉलिटिकल क्राइसिस होता है तो इन इकोनॉमिक क्राइसिस भी होता है। तो इसी को लेकर यहाँ पर इन्फ्लेशन पीक पर है, इसके अलावा यहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आ रही है। इन सब के अलावा यहाँ पर कंटिन्यू रेजिग्नेशन जो देना है ये डेफिनेटली लेबनान की स्टेबिलिटी को लेकर कई सारे क्वेश्चन भी रेज करता है। लेबनान के प्रेसिडेंट माइकल ओन, इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया कि ठीक है हमारे पास मैंडेट नहीं है, हम नहीं बनेंगे आगे प्रेसिडेंट, ठीक है। इसके अलावा सोमालिया एक कंट्री कंटिन्यू न्यूज़ में रहती है और सोमालिया के अंदर ब्लास्ट किया गया, बहुत सारे लोगों की हत्या कर दी गई। यहाँ पर मैं ब्लास्ट इसलिए ये डिस्कस कर रहा हूँ कि यहाँ पर आ, कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो है जैसे अल शबाब, ये क्लेम कर रहा है कि हमने एक तरीके से ये अटैक किया, और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इंडिकेशन अपने आप को कई बार रिलेट करते हैं कि हम इस्लामिक स्टेट जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था इराक और सीरिया के कॉन्टेक्स्ट में, उससे अफिलेट करते हैं। क्या आज के टाइम पे वेस्टर्न एशिया से शिफ्ट करके अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर आ, ये ये जो टेररिस्ट एक्टिविटी है वो लगातार इंक्रीज हो रही है, ये एक बड़ा सवाल है। इसके ठीक राइट हैंड साइड में आ, सूडान के अंदर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। सूडान सूडान के अंदर बड़ी संख्या में लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं मिलिट्री रूल के अगेंस्ट, ये भी अपने आप में इंटरेस्टिंग है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में अगर आप ध्यान से देखेंगे वहाँ पर एक तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बड़ी प्रॉब्लम है, ट्राइबल कन्फ्लिक्ट, एक ट्राइब दो ट्राइब मेजर होंगे उनके बीच में कन्फ्लिक्ट होना, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, पावर की ट्रांजिशन स्मूथली नहीं होती, मिलिट्री द्वारा टेक ओवर करना हो, और इन सब का जो रिजल्ट है ओवरऑल पड़ता है कि वहाँ के लोगों की जो लाइफ है वो बद से बदतर इन्होंने एक तरीके से बना दी है, जिसकी वजह से लोग आ, क्योंकि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है रिच बहुत है, लेकिन वहाँ पर रिच को कहीं ना कहीं यूज नहीं होने दिया जा रहा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना होने की वजह से। और जो ये सोमालिया और इन कंट्री में अटैक बढ़ रहे हैं ना, वो इसी वजह से पॉलिटिकली स्टेबिलिटी अगर कोई कंट्री नहीं होगी, इकोनॉमिक स्टेबल कोई कंट्री नहीं होगी, तो वहाँ पर इस तरह के अटैक के चांसेस आप दुनिया में जहाँ पर भी देखेंगे टेररिस्ट जो टेररिस्ट है उनके हेडक्वार्टर वहीं पर नज़र आते हैं जहाँ पर पॉलिटिकली स्टेबिलिटी नहीं है, है ना, ये आप ध्यान रखिए। इसके अलावा कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है। साउथ कोरिया के अंदर एक हेलोविन क्राउड की सर्ज की वजह से काफ़ी लोगों की डेथ हुई, इसके बारे में डिस्कस किया गया। हेलोवीन बेसिकली कुछ नहीं है, फोटोग्राफ आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हेलोवीन है क्या। तो फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।